तो फ्रेंड्स, अगर हमारे पास एक सिंगल पेयर है और छोटा केज है, budgies parrot उसमें रख रखे हैं, तो हम उसमें किस तरह से जल्दी से ब्रीड ले लें, तो आज की video में इस टॉपिक पर डिटेल में बात करेंगे। आपको मैं बताऊंगा कि सिंगल केज में, एक छोटे केज में एक सिंगल पेयर budgies parrot से किस तरह से ब्रीड लेनी चाहिए, हमें क्या-क्या करना चाहिए और क्या-क्या हमें नहीं करना चाहिए, जिससे अगर हम उन चीज़ों को फॉलो करें तो हमारे यहाँ पर हमारा एक पेयर जो है सिंगल केज के अंदर जल्दी से ब्रीड कर दे। दोस्तों, आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी होंगी तो मैंने एक सिंगल केज के अंदर एक सिंगल पेयर रख रखा है छोटे केज के अंदर, आप लोगों को दिखाने के लिए कि किस तरह से एक छोटे केज में हम लोग एक पेयर से ब्रीड इजीली ले सकते हैं। तो पहले उसकी video आपसे शेयर करेंगी थी दोस्तों, उसमें जो पेयर था उसमें एक फ़ीमेल थी दोस्तों जो ब्रीड करती थी, लेकिन दो ब्रीड से वो लगातार अंडों की क्वांटिटी उसकी कम हो गई। पहले उसने तीन अंडे दिए, फिर दो अंडे दिए, इस तरह से वो लगातार अंडे कम करती जा रही थी। तो मुझे लगा उस फीमेल के अंदर कुछ विटामिन्स और कैल्शियम वगैरह की कमी है, तो मैंने उस फीमेल को निकाल दिया और उसकी जगह उस केज के अंदर मैंने उस मेल के साथ दूसरी फीमेल छोड़ी। तो क्या हुआ, क्या उनका पेयर लगा, क्या ब्रीड हुई, तो आपको दिखाते हैं, लेकर चलते हैं सिंगल पेयर की तरफ और दिखाते हैं आपको सिंगल केज की ब्रीडिंग प्रोग्रेस। तो दोस्तों, ये है मेरा <clears throat> cage, single cage है मेरा। तो ये छोटा केज है, दो बाई दो का केज है। हालांकि मैं चाहता तो कुछ ज़्यादा अच्छा स्टाइलिश केज भी रख सकता था, लेकिन मैं नॉर्मल केज रखना चाहता हूँ क्योंकि ज़्यादातर भाई इसी तरह के केज रखते हैं। तो मैंने इसी केज के अंदर अपना एक पेयर रख रखा था। दोस्तों, इसमें मेल फीमेल कंफर्म थे, उनकी ब्रीड भी हुई। तो उसके बाद फीमेल जो थी वो अंडे देना उसने कर दिया कम। तो मैं दिखाता हूँ आपको वो फीमेल। तो दोस्तों, ये है वो फीमेल, स्काई ब्लू की फीमेल है दोस्तों। ये <clears throat> आप देखें वेंट वगैरह से फैदर वगैरह हटे हुए हैं, तो ब्रीड वगैरह कर रही है ये। तो देखें इस, इसकी नोज़ भी ब्राउन हो रही है, आइज़ में सर्किल है, तो फुली एडल्ट फीमेल है। दो बार इसने ब्रीड अच्छी की, पाँच पाँच अंडे दिए। उसके बाद दोस्तों थर्ड ब्रीड जब करी इस फीमेल ने तीन अंडे दिए और चौथी ब्रीड करी तो दो अंडे दिए। तो लगातार इसके अंडे कम हो रहे थे, क्वांटिटी कम हो रही थी। तो इसको वैसे कोई चर्बी वगैरह की प्रॉब्लम नहीं है, कोई मोशन वगैरह नहीं है, फुली फिट है ये फीमेल, आप देख सकते हैं। तो मैंने इसको दोस्तों सोचा क्यों ना इसके जो है इसको निकाल दिया जाए इस केस से, तो मैंने इसको निकाल दिया ताकि इसकी कैल्शियम और विटामिन्स वगैरह की कमी पूरी करें, तो इससे अब ब्रीड नहीं लेंगे। तो इस केज के अंदर दोस्तों मैंने दूसरी फीमेल डाली जो कि ब्लू कलर की है, येलो हेडेड। तो मैंने इस मेल के साथ छोड़ी दोस्तों, तो उसके साथ भी पेयर लग गया आठ दिन में ही। और आप देख सकते हैं माशाल्लाह से ब्रीड हो चुकी है, अंडा आ चुका है मटकी के अंदर।
तो यही वो मेल है दोस्तों, आपने पहली वीडियोस में देखा होगा। तो ये अर्ली पाइट का येलो कलर का मेल है, इसकी एज काफ़ी ज़्यादा है। तो ये फीमेल जो है ये लगभग चार पाँच महीने की है। तो अभी इसकी फर्स्ट ब्रीड है, ये मेरी कॉलोनी का निकला हुआ ही पट्टा है। तो ये ब्रीड पर आ रही थी, कुछ फीमेल्स वगैरह से इसकी फ़ाइट हो रही थी, मटकी के नहीं है। मेरे यहाँ मटकी इतनी ज़्यादा नहीं लगी हैं, जितने पेयर हैं उससे दो चार ही मटकी फालतू हैं। तो मटकी की वजह से इसकी एक फ़ीमेल से फ़ाइट हो रही थी। तो मैंने सोचा इसको सिंगल जो ये केज है, छोटा केज, इसके अंदर छोड़कर इस मेल के साथ देखते हैं क्या पेयर लगता है क्या नहीं। और दोस्तों आठ दिन के अंदर पेयर लग गया, मैटिंग स्टार्ट हो गई। और उसके बाद आप देख सकते हैं अंडा भी आ चुका है मटकी के अंदर। मेल फीमेल बैठे हैं। इस मेल की पहले जो फीमेल थी मैंने अभी दिखाई थी आपको, स्काई ब्लू कलर की फीमेल थी, उसी के साथ पेयर लगा हुआ था, ब्रीड वगैरह भी हो रही थी, लेकिन अंडों की क्वांटिटी अब कम हो रही थी, जिसकी वजह से मैंने उस फीमेल को बाहर निकाल दिया और इस फीमेल को मैंने रखा इस केज के अंदर। तो ब्रीड हो चुकी है। तो अब दोस्तों आपको बताते हैं कि सिंगल जो पेयर है छोटे केज में, उससे ब्रीड किस तरह से ली जाती है। देखिए छोटे केज में आप हमेशा इस बात का ख्याल रखें, एक पेयर से अगर आपको ब्रीड लेनी है तो आप बहुत ज़्यादा बड़ा केज ना रखें। अगर सिंगल पेयर है आपके पास और ज़्यादा बड़ा केज आप रखेंगे तो मेल अलग बैठ जाएगा, फीमेल अलग बैठ जाएगी, दोनों एक दूसरे में इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो पेयर लगना ही मुश्किल हो जाएगा, तो ब्रीड भी कहाँ से होगी दोस्तों। तो हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए, केज दो बाई दो का होना चाहिए, इससे ज़्यादा बड़ा केज ना हो। और जो स्टिक लगानी होती है दोस्तों, केवल एक स्टिक लगाया करें। सिंगल पेयर है आपके पास, छोटा केज है तो एक ही स्टिक लगाएं, ज़्यादा स्टिक आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक स्टिक लगाएंगे, मेल फीमेल एक ही लकड़ी के ऊपर बैठते हैं, दोनों पास-पास रहते हैं। जितना मेल फीमेल पास-पास रहेंगे उतनी जल्दी उनका पेयर लगेगा, उतनी जल्दी वो ब्रीड करेंगे। तो दोस्तों एक ही स्टिक लगाएं, एक स्टिक लगाने से मेल फीमेल पास-पास रहते हैं, जल्दी ब्रीड हो जाती है। और आप हमेशा कोशिश ये करा करें कि मेल थोड़ा बड़ी एज का रखा करें, यानी एडल्ट मेल रखें, सेमी एडल्ट फीमेल रखें, यानी फीमेल दो चार महीने छोटी होगी मेल से तो मेल जल्दी पेयर लग जाता है उनका, मेल जल्दी फीमेल को अट्रैक्ट करता है, मटकी की तरफ लेकर जाता है, ब्रीड की तरफ एग्रेसिव एग्रेसर होता है और फीमेल को भी लेकर आता है ब्रीड की तरफ। और दोस्तों अगर मेल जो होता है वो भी सेमी एडल्ट है, फीमेल भी सेमी एडल्ट है, तो मेल को इतना एक्सपीरियंस नहीं होता है ब्रीड वगैरह करने का, ना तो वो ढंग से मैटिंग कर पाता है, ना पेयर वगैरह लगा पाता है स्टार्टिंग में, और ना ही मटकी की तरफ लेकर जाता है फीमेल को। तो मेल बड़ी एज का रखें, फीमेल छोटी एज का रखें। और दोस्तों जब भी आप पेयर वगैरह लगाया करें, मेल फीमेल करके छोड़ते हैं कंफर्म केज के अंदर, तो दोस्तों आठ दस दिन में रिजल्ट आ जाता है, आपको देख लेना चाहिए। आठ दस दिन में ही आपको मूवमेंट महसूस हो जाएगा कि मेल फीमेल एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या नहीं। और <clears throat> थोड़ा और वेट कर लें, तो पंद्रह दिन मैक्सिमम होते हैं, पंद्रह दिन के अंदर मेल फीमेल दोनों एक दूसरे में इंटरेस्ट दिखाना शुरू कर देते हैं। आप देखा करें, थोड़ा सा टाइम निकाल के गौर करा करें कि मेल फीमेल एक दूसरे में इंटरेस्ट ले रहे हैं या नहीं, या मेल इंटरेस्टेड है या फीमेल इंटरेस्टेड है, इस बात पे गौर करा करें। पंद्रह दिन के अंदर रिजल्ट मिल जाता है। जब आपको लग जाए कि मेल इंटरेस्टेड है फीमेल नहीं है, तो फीमेल को चेंज कर दें, आप दूसरी फीमेल लेकर उस केज के अंदर रखें, देख लीजिएगा कितनी जल्दी पेयर लगेगा। और दोस्तों अगर फीमेल इंटरेस्टेड है, मेल इंटरेस्ट नहीं ले रहा, तो उस मेल को चेंज करके दूसरा मेल लगाएं, थोड़ी बड़ी एज का मेल लगाएं, फ़ौरन फीमेल उसके साथ पेयर लगा लेगी और फ़ौरन मटकी के अंदर जाना स्टार्ट कर देगी और ब्रीड भी जल्दी हो जाएगी। तो सिंगल केज के अंदर दोस्तों आप लोग जो है सिंगल पेयर जब होता है तो थोड़ा सा गौर करा करें, थोड़ा बैठ के देखा करें, आपको जल्दी महसूस हो जाएगा पेयर वगैरह लग रहा है क्या नहीं, मेल फीमेल कौन इंटरेस्टेड है कौन नहीं है। और दोस्तों केज को हमेशा जब भी आप रखा करें एक जगह फिक्स कर दा करें, उसकी जगह को चेंज ना करा करें। एक जगह फिक्स करने के बाद उसके आसपास ज़्यादा जो है डिस्टर्बेंस ना रखा करें, प्राइवेसी वगैरह दें। अगर आप प्राइवेसी नहीं दे सकते तो तीन साइड से कपड़ा लगा के केज को कवर कर दा करें, सामने का फ्रंट खुला रखा करें, उससे बर्ड को आसपास का मूवमेंट ज़्यादा नज़र नहीं आता, डिस्टर्बेंस नहीं नज़र आता, तो पेयर लगने में आसानी हो जाती है। तो ये बात बहुत ज़्यादा आप फॉलो करा करें कि केज की एक तो जगह चेंज ना करा करें बिल्कुल भी, जहाँ पर भी एक जगह केज रख दिया उसको फिक्स कर दें और केज के तीन साइड से कपड़े से कवर कर दा करें ताकि आसपास की साइड से birds को आसपास का माहौल नज़र ना आए, उससे जल्दी पेयर लगता है, जल्दी ब्रीड होती है। तो दोस्तों ये थी सिंगल पेयर budgies parrot से छोटे केज में ब्रीड किस तरह से लें की video. वीडियो अच्छी लगती है तो करिए लाइक, इजाज़त दीजिए, ओके गुड बाय।